Hello everyone, welcome to my channel biochemistry for nursing students. आज के इस वीडियो में हम वैन डेन बर्ग रिएक्शन के बारे में डिस्कस करें। तो इसमें हम देखते हैं वैन डेन बर्ग रिएक्शन क्यों करते हैं और इसका प्रिंसिपल क्या होगा और इसका इम्पोर्टेंस क्या होता है। बेसिकली वैन डेन बर्ग रिएक्शन का यूज़ क्या होता है, ये जब सीरम में बिलीरुबिन लेवल्स इंक्रीज होते हैं उसको identify करने के लिए वैन डेन बर्ग रिएक्शन करते हैं। नॉर्मल सीरम से जब आप इस टेस्ट को करते हो आप नेगेटिव आएगा, लेकिन सीरम लेवल जब ज़्यादा होते हैं तब ये टेस्ट पॉजिटिव आएगा। तो इसका प्रिंसिपल क्या होगा? सो वैन डेन बर्ग रिएजेंट एक्चुअली जब इसको प्रिपेयर करते हैं इसमें टू डिफरेंट रिएजेंट्स होते हैं, एक होगा sulphanilic acid and sodium nitrate, दोनों मिलके वैन डेन बर्ग रिएजेंट बनते हैं। तो जब आप इस वैन डेन बर्ग रिएजेंट को बिलीरुबिन से मिक्स करते हो, इसके वजह से पर्पल कलर्ड कॉम्प्लेक्स डेवलप होता है, उसको हम बोलते हैं एजो बिलीरुबिन। तो वैन डेन बर्ग रिएक्शन में डिफरेंट टाइप्स होते हैं, जो टाइम लगेगा और अल्कोहल यूज़ कर रहे हैं नहीं यूज़ कर रहे हैं उसको लेके वैन डेन बर्ग रिएक्शंस को हम थ्री टाइप्स में डिवाइड कर सकते हैं, क्लासीफाई कर सकते हैं, डायरेक्ट रिएक्शन, इनडायरेक्ट रिएक्शन और बाइफेजिक रिएक्शन। तो डायरेक्ट पॉजिटिव क्या होता है? तो जब आप बिलीरुबिन वैन डेन बर्ग रिएजेंट से रिएक्ट करते हैं, अगर उसमें कॉन्जुगेटेड बिलीरुबिन होगा मीन्स सॉल्युबल बिलीरुबिन, उसके वजह से कलर इमीडिएटली डेवलप होता है, थर्टी सेकेंड्स के अंदर कलर डेवलप हो जाए। इस रिएक्शन को हम बोलते हैं डायरेक्ट पॉजिटिव। इंडायरेक्ट पॉजिटिव क्या होता है? जब आप पेशेंट सैंपल लेते हो उसमें वैन डेन बर्ग रिएजेंट ऐड करने के बाद अगर कलर डेवलप नहीं होता है थर्टी सेकेंड्स के अंदर, तब आप इसमें एक अल्कोहल ऐड करते हैं, मिथेनॉल। तो मिथेनॉल क्यों ऐड करते हैं? क्योंकि मिथेनॉल ये अनकॉन्जुगेटेड बिलीरुबिन, जो इनसॉल्युबल बिलीरुबिन होता है उसको सॉल्युबल बिलीरुबिन में कन्वर्ट करें। तो जैसे आप अल्कोहल ऐड करते हो सॉल्युबल फॉर्म में कन्वर्ट होगा बिलीरुबिन, उसके बाद वैन डेन बर्ग रिएजेंट से रिएक्ट करके तीस मिनट के अंदर इसका कलर डेवलप होता है, पर्पल कलर डेवलप होगा। सो डायरेक्टली आप ये कलर नहीं आ रहे, आप मिथेनॉल ऐड करने के बाद कलर डेवलपमेंट होता है, इसलिए इस टेस्ट को हम बोलते हैं इंडायरेक्ट। अगर सीरम सैंपल में कॉन्जुगेटेड बिलीरुबिन और अनकॉन्जुगेटेड बिलीरुबिन दोनों होते हैं तब ये रिएक्शन में कलर कैसे डेवलप होता है? तो सेम हम एक पेशेंट सैंपल लेते हैं, इसमें कॉन्जुगेटेड बिलीरुबिन और अनकॉन्जुगेटेड बिलीरुबिन। तो इस सैंपल को आप वैन डेन बर्ग रिएजेंट ऐड करते हो, करने के बाद थर्टी सेकेंड्स में कुछ कलर डेवलप होता है। उसके बाद जब आप अल्कोहल ऐड करते हो, ये कलर जो डेवलप हुआ ना उसका इंटेंसिटी बढ़ेगा। तो थर्टी सेकेंड्स के पहले भी कलर डेवलप हुआ और थर्टी से थर्टी मिनट्स में भी कलर डेवलप हो गया जब आप अल्कोहल ऐड करते हो। सो टू फेजेस में इसका कलर डेवलपमेंट हो गया, थर्टी सेकेंड्स और थर्टी मिनट्स, इसलिए हम इस कंडीशन को बोलते हैं बाईफेजिक रिएक्शन। सो इस टेस्ट का इंपॉर्टेंस क्या है? वैन डेन बर्ग रिएक्शन use करके हम डिफरेंट टाइप्स ऑफ जॉन्डिस को identify कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल, जब इंडायरेक्ट पॉजिटिव रिएक्शन होता है, इसका मतलब haemolytic jaundice, patient blood sample में अनकॉन्जुगेटेड बिलीरुबिन ज़्यादा है। जब van den Bergh reaction direct positive आता है तो मतलब पेशेंट में ऑब्स्ट्रक्टिव जॉन्डिस है, क्योंकि इसमें कॉन्जुगेटेड बिलीरुबिन लेवल ज़्यादा होता है। अगर patient van den Bergh reaction biphasic होता है तो मतलब patient is suffering from hepatic jaundice, जिसमें कॉन्जुगेटेड बिलीरुबिन होगा और अनकॉन्जुगेटेड बिलीरुबिन भी होता है। Thank you for watching this video.